नमस्कार आप देख रहे हैं दर्स नियूज मैं हूँ आपके साथ रितेश सर्मा बिहार के भागलपुर में बनी पुलिस लाइन में 12 अगस्त की रात को चार हत्याएं और एक सुसाइड करके परिवार का खौफनाक खात्मा क्यूं हुआ ये एक बड़ा सवाल है बिहार पु वाले ने हर दिन की तरह सुबह दर्वाजा खटखटाया और आवाज दी जब काफी देड़ तक दर्वाजा नहीं खुला तो आसपास रहने वाले लोग पहुँच गएं किसी अन्होनी के आसंका से मौके पर पुलिस बुलाई गई पुलिस ने दर्वाजा खोला तो ऐसा म बरामदे में नितू के पती पंकज का सब फंदे से लटका था पंकज सुसाइड नोट छोड़ कर गया सुसाइड नोट में उसने पतनी नितू के अवैध संबंद का जिक्र किया फिर भी पुलिस अनसुलजी गुथी को सुलजाने विजुटी है सुसाइड नोट के लगातार विवाद होता था विवाद का कारण पती पतनी और वो है आखिर ये वो कौन है ये भी बड़ा सवाल है सुसाइड नोट में लिखा है कि दोनों बचों और सास की हत्या नितू ने की है गुस्ते में पंकज ने नितू की बिरहमी से हत्या कर दी और इसके बाद सु बार वारदात अस्थल की जाच की है अक्सर दोनों के विवाद पुलिस अधिकारी ही सुल्जाय करते थे ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि 12 अगस्त की रात जब दोनों में लड़ाय हुई तो परोसियों को भनक तक कैसे नहीं लगी आखिर में सबसे बड़ा सवाल नितु का अ और गटनास्तल की जाच करके सबूत जुटाया है परिजनों के आने का घंटों इंतजार किया गया नितु के परिजन समस्तिपुर से पहुंचे और पांचों सबों का जवाहरलाल नहरू मेडिकल कॉलेज में पोश्टमार्टम कराया गया पोश्टमार्टम के बाद सब को परिजनों को सौप दिया गया सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार पुलिस ने एक सिपाही को हिरासत में ले लिया है उससे गोपनी अस्थान पर पूछताच की जा रही है जिसका नाम सूरज ठाकुर है वो क्राइम ब्रांच में कारेरत है जिसे कॉंस्टेवल का नजदी की संबंध ही बताया जा रहा है तो फिलाल इस ख़बर में इतना ही है दर्स नीज के साथ बने रहे हैं और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें धन्यवाद